अलवर के एक शमशान घाट में तांत्रिक क्रिया करने का मामला सामने आया है। ये मामला उस वक्त उजागर हुआ जब एक युवक की मौत के बाद उसका तिया करने परिवारजन शमशान घाट पर गए थे। जिस जगह पर उस युवक का दाह संस्कार किया गया था, उस स्थान पर श्रृंगार का सामान रखा हुआ मिला। सूचना के बाद नगर परिषद के चेयरमैन मुकेश सारवान व कोतवाली थाने का जाब्ता भी मौके पर पहुंचा। अलवर शहर के स्कीम नंबर चार निवासी राकेश गुप्ता ने बताया कि उसके पुत्र प्रतीक की मौत होने पर शुक्रवार को प्रताप बंद शमशान घाट पर उसका अंतिम संस्कार किया गया था। आज जब तिया करने के लिए वहां गए तो उस स्थान पर श्रृंगार का सामान रखा हुआ था, जिसमें चूड़ी, कड़े, बिंदी, लिपस्टिक और मेहंदी सहित काफी सामान था। उनका कहना है कि अंतिम संस्कार के बाद वहां से फूल भी गायब मिले हैं। रात में कोई तांत्रिक विद्या की गई है।
हम आज यहाँ साढ़े नौ बजे तिया करने आए SAMSAANGHAT प्रतापबंद पे। तो यहाँ पर हमको मतलब शव के पास में तांत्रिक विद्या मिली है।
क्या क्या मिला है यहाँ
यहाँ पर श्रृंगार का पूरा सामान है, चूड़ी है, कड़े हैं, बिंदी है, लिपस्टिक है, मेहंदी है, पाउडर है, सब कुछ है मतलब श्रृंगार का।
अच्छा तो यहाँ पर
और हमको अंदेशा ये भी है कि यहाँ से फूल भी शायद कुछ गायब हुए हैं बच्चे के।
अच्छा फूल ले गए मतलब।
हाँ, फूल भी ले जा सकते हैं, तांत्रिक विद्या करने वाले फूल भी ले जा सकते हैं।
अच्छा।
उनका आरोप था कि यहाँ रात को ना तो लाइट की व्यवस्था है और ना ही कोई गार्ड होता है, इसलिए यहाँ पर कोई तांत्रिक क्रिया करके चला जाता है और पता भी नहीं चल पाया। पुलिस भी मौके पर पहुंची और फोटो लेकर गई है। इधर सभापति मुकेश सारवान ने बताया कि सूचना के बाद मौके पर पहुंचे तो देखा तो वहां पर श्रृंगार का सामान मिला, फूल भी गायब है। रात को कोई कर्मचारी यहां नहीं था। अब गार्ड लगाने की व्यवस्था की जाएगी और यहां बिजली भी लगवाई जाएगी।
राकेश गुप्ता जी का फ़ोन आया है कि सर हमारे बच्चे का देहांत हुआ है और किसी ने रात को उसके बाद कुछ कारस्तानी की है। मैं तत्काल यहाँ से आया, मैंने महेश कोतवाल साहब को पाबंद किया था, कोतवाल साहब खुद आ गए थे, आ गए थे ना कोतवाल साहब, एस एच ओ साहब आ गए थे, मैं आ गया हूँ। मैंने यहाँ के कर्मचारी से पूछा, आठ बजे तक कर्मचारी रहते हैं, आठ बजे के बाद नाइट में कर्मचारी नहीं रहते। उसके बाद सारी कार्रवाई मैं अभी कोतवाल से भी मिलूंगा, इनसे भी जो भी होगा उसके लिए मैं आगे देखता हूँ।
जैसा कि बता रहे फूल भी गायब है यहाँ श्रृंगार का सामान मिला है।
नहीं नहीं, इन्होंने मुझे बता दिया, मैंने भी देखा है ये चीज़ है, हुई है रात को।